आपके सामने स्क्रीन पर आपको एक फ़ोटो दिख रही होगी और मुझे लगता है कि आप सभी लोगों ने इनका नाम सुना होगा। ये हैं रणबीर कपूर और आप सभी लोग जानते भी होंगे इन्हें। आप लोगों ने इन्हें कई मूवियों में देखा होगा और आजकल ये काफ़ी चर्चा में बने हुए हैं। क्यों बने हुए हैं? क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जो alia bhatt है ना और रणबीर कपूर, इन दोनों की शादी होने वाली है, शादी करने वाले हैं। उस कारण भी ये काफ़ी चर्चा में बने हुए हैं और आप में से कई लोग इन्हें पसंद भी करते होंगे, कई लोग इन्हें नापसंद भी करते होंगे। स्वाभाविक सी बात रहती है कि चाहने वाले भी होते हैं और ना चाहने वाले भी होते हैं। तो रणबीर कपूर के बारे में एक सामान्य जानकारी आपको दे देता हूं, ठीक है। आप देखेंगे कि इनका स्क्रीन पर आपको दिख ही रहे हैं रणबीर कपूर। इनके अगर आप देखना चाहें तो आप देखेंगे कि ये alia bhatt हैं और आप सभी जानते होंगे ये इनके पिता और इनकी माता और ये रणबीर कपूर। तो इनके वास्तविक नाम की बात करें तो रणबीर कपूर इनका नाम है और इनके उपनाम डब्बू, गंगलू इनके उपनाम है। इनका जन्म होता है 28 सितंबर 1982 को, 28 सितंबर 1982 को और जन्म स्थान है मुंबई, महाराष्ट्र। कहाँ हुआ था इनका जन्म? मुंबई में हुआ था, महाराष्ट्र में। यहाँ आप देख सकते हैं ये महाराष्ट्र है, मुंबई, ठीक है, यहाँ इनका जन्म होता है। और आप देखेंगे इनके पिता का नाम ऋषि कपूर, जो भी अभिनेता थे, नीतू सिंह ये भी अभिनेत्री थी और इनकी बहन का नाम है रिद्धिमा कपूर साहनी। इनकी शिक्षा की बात करें तो बॉम्बे स्कॉटिश स्कूल मुंबई से इन्होंने अपनी शिक्षा ली हुई है। और विश्वविद्यालय में देखें तो H R college of commerce and economics Mumbai से इन्होंने आगे की शिक्षा की हुई है। और आप सभी जानते हैं कि अभिनेता थे, निर्माता हैं, मूवी निर्माता, फिल्में निर्माता और व्यवसायी हैं। इनका देखिए पहले भी इनकी गर्लफ्रेंड, कहने का मतलब होता है कि लड़की फ्रेंड, बॉयफ्रेंड का मतलब आप लोग सीधा निकाला करिए कि लड़का फ्रेंड, ठीक है। तो अवंतिका मालिक, सोनम कपूर, दीपिका पादुकोण, कैटरीना कैफ और alia bhatt. फाइनली इनसे alia bhatt की शादी होने वाली है। इनके करियर की बात करें अगर हम लोग रणबीर कपूर के, तो पहली फिल्म इनकी 2007 में आई थी, सांवरिया थी जो, और जिसका निर्देशन संजय से संजय लीला भंसाली ने किया था। हालांकि यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अपना कमाल दिखाने में सफल नहीं हुई थी।
ठीक है, असफल साबित हुई। सावरिया फिल्म में बेस्ट मेल डेब्यू के लिए रणबीर, रणबीर को फिल्म फेयर अवार्ड भी मिला था। इस फिल्म में रणबीर ने एक राज लड़के का किरदार निभाया था जिसने एक लड़की से प्यार हो जाता है। और आप देखिए बॉलीवुड की अधिकतर मूवी इस तरह की देखने को मिलेगी, एक लड़की है एक लड़का है, फिर उन दोनों में प्यार हो जाता है। साल 2008 में उन्होंने superhit romantic drama film Bachna Ae Haseeno के में मुख्य किरदार की भूमिका निभाई थी और रणबीर की यह दूसरी फिल्म दर्शकों को पा-, बहुत पसंद आई थी और बॉक्स ऑफिस पर भी ये सफल सा-, सफल साबित हुई थी। फिल्म बचना ए हसीनों की अपार सफलता के बाद 2009 में रणबीर ने अयान मुखर्जी के निर्देशित में बनी romantic comedy film wake up Sid में मुख्य अभिनेता की भूमिका निभाई थी। फिल्म वेकअप सिड में वे एक अमीर घर के बिगड़े हुए लड़की की, लड़के की भूमिका निभाई थी इन्होंने। फिल्म में उन्होंने एक बिगड़ैल अमीर बच्चे की भूमिका निभाई और इस फिल्म में एक बड़ी उम्र की महिला और एक जवान लड़के के बीच, बीच बने रोमांटिक रिश्ते को दिखाया गया है। यह फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर काफी हिट रही थी। साल 2009 में आप देखेंगे उन्होंने अजब प्रेम की गजब कहानी में प्रेम नाम के लड़के की भूमिका निभाई थी। यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बम्पर हिट साबित हुई थी। उसके बाद रणबीर कप-, रणबीर कपूर ने Rocket Singh, salesman of the year Rajneeti 2010 और रॉक स्टार 2011 जैसी कई फिल्मों में मुख्य अभिनेता के रूप में इन्होंने काम किया हुआ है। साल 2012 में उन्होंने बर्फी फिल्म में मुख्य अभिनेता की भूमिका निभाई थी और फिल्म बर्फी में उनके साथ प्रियंका चोपड़ा ने में मुख्य अभिनेत्री की भूमिका निभाई थी। यह फिल्म एक बहरे और गूंगे लड़के एवं दो लड़कियों के बीच रिलेशन की इर्द गिर्द घूमती है। यह फिल्म उस साल 2012 में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई थी। 2013 में आप देखेंगे रणबीर कपूर ने अपनी पूर्व प्रेमिका दीपिका पादुकोण के साथ एक रोमांटिक ड्रामा फिल्म ये जवानी है दीवानी की थी और इस फिल्म में को दर्शकों रणबीर की भूमिका को खूब सराहा था। इस फिल्म निर्देशन आयन मुखर्जी थे और यह एक बहुत बड़ी सुपरहिट फिल्म साबित हुई थी। फिर 2013 में सबसे ज्यादा कमाई करने वाली नंबर 1 फिल्म बन गई थी ये। फिर आप देखेंगे कि रणबीर ने यह जवानी है दीवानी के बाद रॉय 2015 में, ए दिल है मुश्किल 2016 में, जग्गा जासूस 2017 में, इस तरह की कई फिल्मों में इन्होंने काम किया हुआ है। साल 2018 में उन्होंने अब अभिनेता संजय दत्त की बायोग्राफी पर भी बनी मूवी संजू में संजय दत्त का किरदार निभाया और इसकी भी आप देखिए काफी सराहना की गई इस किरदार की। राजकुमार हिरानी के निर्देशन में बनी फिल्म साल 2018 की सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म बनी और रणबीर कपूर ने इस फिल्म में संजय दत्त का किरदार निभाने के लिए बॉडी बिल्डिंग पर काम किया और एक सुडौल शरीर बनाया जिसमें रणबीर, रणबीर, रणबीर संजर संजू फिल्म में संजय दत्त के किरदार की भूमिका निभा रहे थे। तो इस तरह की इन्होंने कई मूवियां की हुई हैं और मुझे लगता है कि आप सभी जानते होंगे इन्हें।
इनसे एक विवाद भी जुड़ा रहा है। एक पब पार्टी में उनकी मुलाकात सल, सलमान खान से हुई थी, जहां कहते हैं कि रणबीर द्वारा कुछ अपशब्द बोले गए थे और जिसमें सलमान ने गुस्से में उन्हें एक थप्पड़ मार दिया था। उस समय भी आप देखिए काफ़ी चर्चा में रहे थे। तो यही कहानी है रणबीर कपूर की, ठीक है। एक सामान्य जानकारी हम लोग आलिया भट्ट के बारे में भी देख लेंगे क्योंकि वो भी चर्चा में बढ़ी हुई है, ठीक है।